हेलो एवरीवर्ण आपका स्वागत है आपके अपने चैनल नॉन टेक टेक विद सन्वाई में मैं प्रीम बतिया दो आज हम होमियोपेथिक मेडिसीन लीडम पैलेस्टर के बारें बात करने वाले हैं जिसे हम लीडम पाल बोलते हैं ठीक है इसका कॉमन नीम क्या है मार्स टी इसके प्रूबर है डॉक्टर हैंवन इरिकेसी फैमली की मेडिसीन है इसके सोर्स की बात करें तो वेजिटेवल किंडम की मेडिसीन है इसका एक्षन देखते हैं किसका स्फियर ओफ एक्षन कहा है यह कहां बहुत अच्छे एक्षन करती है तो इसका बहुत अच्छे हो या small joints हो इन सब में हमें इसका action बहुत अच्छा देखने को मिलता है अब हम इसके constitution की बात करें तो यह acute drug है इसका constitution बहुत ज़्यादा important नहीं होता है बट इसका person जो होगा बहुत ज़्यादा चिली होगा और हमें यह देखने को मिलेगा इसका बहुत peculiar symptom है कि इसका person चिली है and most of the complaints में हमें रिलीव भी चिली से ही मिलेगा ठीक है सोरा एं सिफलिस्ट में आज की medicine है rheumatic and gouty diethesis देखने को मिलेगा मतलब जोडों के दर्द अगर किसी person को हो रहा है या acute है या प्रोनिक है तो उस समय हम लीडम पैल के बारे में सोच सकते हैं बहुत अच्छी एक्ट करती है अब हम इसके guiding symptoms देखते हैं तो इसमें हमें क्या देखने को मिलेगा लैक ओफ एनिमल हीट मतलब क्या है कि वाइटल हीट जो है ना person में कम होगा इसकी वज़ा से person में unnaturally coldness देखने को मिलेगी इसके person को आप जब भी टच करेंगे तो बहुत ज़्यदा ठंडा होगा ठीक है और इसके most of the complaints में हमें ठंड से ही relief देखने को मिलेगी जैसे जोडों में दर्द हो रहा है small joints हो या big joints हो तो इसके person को अगर यह ठंडे से ठंडे water से cold water से अगर अपने पैर को रख ले तो हमें relief देखने को मिलेगी या apply कर ले ठंडे पानी में हाथ दोले तब भी हमें relief देखने को मिलेगा और अगर इसका person देखने को मिलेगा इसकी body part हम देखते हैं जब भी टच करेंगे तो बहुत जबादा टच में हमें cold feeling आएगी ठीक है और इसके person हमेशा complain करेगा कि बहुत जबादा ठंडा रहता है कि इसमें में swelling देखने को मिलेगी shooting type का pain होगा knees में जब person walk करता है और क्या देखने को मिलेगा कि इसमें जो भी pain होगा ना ascending type का होगा मतलब क्या होता है ascending का नीचे से ऊपर की ओर मतलब feet से knee के तरफ मतलब आपके पैर का तलवा हो गया वहां से घुटने तक या घुटने के ऊपर आएगा फिर ascending type का pain देखने को मिलेगा stiffness होगी इस person के joint में इसकी वज़ए से जब भी move करेगा तो person में pain देखने को मिलेगा rheumatism and gouty देखने को मिलेगा lower limb में swelling होगी बहुत ज़िए stiffness होगा pain होगा shooting type का pain देखने को मिलेगा टीरिंग टाइप का pain देखने को मिलेगा और knees से ऊपर की तरफ भी pain आपके देखने हो रहा है क्योंकि heat of bed को यह intolerable देखने को मिल रहा है मतलब इसका पर्सन जो है ना किसी भी तरह के heat को tolerate नहीं कर पा रहा है और इसको में रिलीव देखने से मिलेगा uncovering से cold water से जबकि हमें usually क्या देखने को मिलता है अगर किसी के पर्सन में gouty मतलब अगर चोडों में दर्द देखने को मिल रहा है तो इसका पर्सन अगर थंडा अपलाई करता है तो इसके compliance एग्रावेट होते हैं बट हमें लिटम पाल में देखने को मिलेगा कि सके complaints जोंगे कम होते हुए दिखाये देंगे ठीक है अगर किसी पर्सन में burn हो गया हो बार्न के पर्टिकूलर शिम्टम्स की आई से स्टार्ट करते हैं तो हीमरेज देखने को मिलेगा हमें इंटीरीर चैंबर ओफ पडौरी मतलब ऐडिस के आउयरीस के बाद हमें ही ज Breaking पिकत इंत बिए फिर jos लेखने को मिलेंगे और वह ना जैसे किसी ने जए रहें P देखने को मिलेंगे यहां पे माउथ के पास राउंड नोज के पास हमें वो भी रड कलर के दिखाई देंगे हमें कि अब अर्व हम इंज़्य की बात करते हैं तो इसका बहुत ज्यादा यहांच किया जाता है इंज्यूरी में किसी तरह की परसन को साप हिंस्टूमेंट की वजह से इaldo इंज्री हो एग्या उकिवें ने बाइट कर दिया मॉसक् affects ह मेडिसें के बारे में शोच सकते हैं इनज्री कहीं पर भी देखने को मिद सकती है हमें इंटर्ण वानी आ से से अंटिरियर चमबर से आफ्टार आ्रियिसेक्टोमी तभी हम इसके मेडिיסीशन के बारे में सोच सकते हैं एक फिन्ली सदेखने को मिलेगा हमें extra v обрат देखने को मिलेगा इसकी वज़जसे लीट्स में न एक आइमोसीस देखने को मिलेगा एंड कंजक्टिवा अब हम इसके सेंसेशन की बात करते हैं तो जैसे बहुत ज़्यादा चोट लगा हो ब्रूस्ट एंड बिटन सेंसेशन देखने को मिलेगा ठीक है जैसे उसे मारा जा रहा हो और पेन का करेक्टर कैसा होगा स्टिकिंग टीरिंग एंड थोबिं की बात करते हैं तो मोशन से नाइट में वाम अब बेड की वजह से कवरिंग से इसमें हमें कंप्लेंज होते हुए दिखाई देंगे हम एमल्यूरेशन की बात करते हैं कि परसन को अच्छा कब लगेगा अप्लाइं आइसी कोल्ड वाटर मतलब अगर वह कहीं पे भी इफे कोई प्रॉब्लम देखने को मिल रही हो तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं अब हम इसके लोकेशन की बात करें तो हमें पूरे बॉडी में भी देखने को मिल सकता है और एकने की बात करें तो एकने हमें इस्पेसली फोरेट में देखने को मिलेगा फेस में एक् होगा और बहुत ज्यादा इस पर्शन में देखने को मिलेगी कि तुरन तुरन इसका एंकल जब पर्शन चल रहा होता है तो क्या होता है मुड़ जाता है उसके पर्शन की बात करें तो इसमें मोशन से नाइट में वाम आप बिट से कवरिंग से और स्क्रैचिंग मतलब इसक से क्रवचन में एगरावेशन देखने मिले और सब्लस cole जाना ये हाचिन एफिए Mom this के प्लस नहीं ह salon है मतलब एक्यूट हो या काफी लंबे समय से किसी परसंद में जोडों में दर्द देखने को मिल रहा है जब चलता है तो कंप्लेंस बढ़ रही हूं और बहुत जडा स्टिफनेस देखने को मिलें लैंबनेस देखने को मिलें तब हम तोबिंग टाइप का पेन देखने को मिलेगा इस पेसली हमें लेफ्ट सोल्डर में देखने को मिलेगा और लेफ्ट सोल्डर एंड राइट हिप टेरिंग पेन होगा इस्टिचिंग पेन होगा जो की क्रॉस्वाइज होगा गार लेफ्ट में है तो राइट हिप में इधर द देखने को मिलेगा अब हम दो टाइप के रुमेटिस्म में गाउट में इसका यूज देख रहा थे एक्यूट और क्रोनिक तो एक्यूट की बात करते हैं तो जॉइंट में स्वालन देखने को मिलेगा बहुत दा सूजन होगी होट होगा इंफ्लेम पार्ट जोना रेड होग पेंफुल नोड्यूल जैसे फीलिंग आएगी और इसका पेंज ना लेफ्ट सोल्डर में देखने को मिलेगा और राइट हिप में ऐसा हमें एंटिम टायट में एंडिस्ट्रमोनियम में भी देखने को मिलता है इसके एंकल्स जोना बहुत ज़दा पेंफुल होंगे सोर्स होंगे टच करेंगे तो बहुत ज़दा सेंस्टिव होगा टच को भी लेके और इसमें जो है ना असेंडिंग टाइप का पें देखने को मिलेगा मतलब नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा फीट से अपर लिंब की तरह पाएगा ठीक है रूमैटिस एंड गाउट के लिए ब मोशन से और इसको एमलियोरेशन किस्ते होगा वाटर से होल्डिंग फीट इन आइसी कोईट वाटर थैंक यू फॉर वाचिंग